Hello civil engineers, myself Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer and corporate trainer to all of you. I welcome you in our official digital platform of Reinforce Training Institute for Civil Engineers. आज हम देखेंगे जो आपको Girder दिया जाता है, आपकी जो ब्रिज में जो Girder होता है वो क्या होता है, उसको आज मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। इसकी जो ड्राइंग्स होती हैं उसको किस तरह से एनालिसिस किया जाता है, ये आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसके पहले हमारे ब्रिज के तीन सेशन आ चुके हैं यूट्यूब पे, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं। पहले सेशन में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि ब्रिज क्या होता है, मेजर ब्रिज का क्लासिफिकेशन किस तरह से होता है स्पान के बिहाफ पे, वो मैंने पहले सेशन में डिस्कस किया था। जो हमारा दूसरा सेशन था उसमें मैंने डिस्कस किया था कि आपका अबिटमेंट क्या होता है, उसका क्या फंक्शन होता है, अप्रोच स्लैब क्या होती है, उसका फंक्शन कैसे होता है, Drawing Reading कैसे होती है, ये सारी चीज़ें मैंने अपने सेकंड सेशन में डिस्कस की थी। और जो हमारा थर्ड सेशन था, थर्ड सेशन में मैंने डिस्कस किया था कि आपका पियर क्या होता है, पियर कैप क्या होता है, उसकी फंक्शन कैसे होती है, वो आपका किस तरह से Drawing Reading होता है, वो सारी चीज़ें मैंने अपने थर्ड सेशन में डिस्कस की थी। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे YouTube channel Reinforce Training Institute for Civil Engineers पर जाके देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप उसे लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए फिर हम आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Girder क्या होता है। कोई भी अगर आपका ब्रिज है तो उसमें आपका Girder आएगा। अगर हम Girder की बात करें तो आपका Girder क्या होता है, पहले आप इस बात को समझ लीजिए। Girder क्या है, एक आपका हॉरिजॉन्टल मेंबर है। जैसे आपका बिल्डिंग में बीम होता है ना, आप लोगों ने बिल्डिंग देखा होगा, बहुत इजी है, आप सभी देखते ही हैं बिल्डिंग। तो बिल्डिंग में क्या होता है, बीम होता है। उसी तरह से हमारा जो ब्रिज है ना, उसमें क्या होता है, Girder होता है, हॉरिजॉन्टल आर सी सी मेंबर है, जिसका काम क्या होता है कि जो आपका सुपर स्ट्रक्चर का जो लोड आ रहा है उसको सब स्ट्रक्चर में ट्रांसफर करना। बेसिकली आपका जो Girder है वो भी एक आपका सुपर स्ट्रक्चर है, लेकिन वो क्या करता है, Deck slab का जो लोड है उसको किस में ट्रांसफर करता है, सब स्ट्रक्चर में ट्रांसफर करता है, और सब स्ट्रक्चर फर्दर उसको Foundation में लोड ट्रांसफर कर देता है, और Foundation फिर सॉइल में आपका लोड ट्रांसफर करता है, वो चीज़ है। तो यहाँ पे अगर हम Girder की बात करें तो बेसिकली अलग अलग तरह के गर्डर्स आते हैं। अगर हम मटेरियल के बिहाफ पे बात करें, मटेरियल के बिहाफ पे अगर हम बात करते हैं तो आपका स्टील के Girder आते हैं, आपके आर सी सी के Girder आते हैं, पी एस सी Girder आते हैं, बहुत अलग अलग तरह के Girder आते हैं। लेकिन अगर आप फंक्शन के बिहाफ पे बात करेंगे तो भी अलग अलग तरह के Girder आते हैं। कितने Girder आते हैं वो सब मैं आपको किसी एक सेपरेट वीडियो में बहुत ही डिटेल में डिस्कस करूंगा। आज हम सिर्फ क्या बात करने वाले हैं, Drawing Reading की किस तरह से Drawing Reading होती है वो आप देखेंगे यहाँ पर। तो ये देखेंगे आपका एक मेजर ब्रिज दिया हुआ है जिसकी सीरीज चल रही है, आपको अच्छे से पता है। तो इसमें आप देखेंगे ये आपको Girder दिया हुआ है। तो पहले आप इसमें ये देख लीजिए कि जो आपका ये जो ब्रिज है उसमें क्या है, सेवन स्पान है। उस ब्रिज में आपको सेवन स्पान दे रखे हैं अलग अलग। तो मैं आपको एक स्पान का पूरा डिटेल समझा देता हूं तो आपको बाकी चीजें समझ में आ जाएंगी।
यहाँ पे आप देखेंगे ये आपको क्या दे रखा है, पियर पी थ्री दे रखा है और पियर पी फोर दे रखा है। ये देखेंगे आप, ये आपको यहाँ पे पियर पी थ्री दे रखा है और ये आपको पियर पी फोर दे रखा है। अब ऑब्वियसली है, ये कॉमन सेंस है, इन दोनों के बीच में आपका गर्डर आएगा, तो यहाँ पे आपको ये गर्डर दे रखा है। ये देखेंगे जब आप किसी ब्रिज का फ्रंट एलिवेशन देखेंगे तो आपको इसी तरह से दिखाई देगा। और जो आपका गर्डर का लेंथ है वो भी आपको यहाँ पे दे रखा है, ये देखेंगे आप, ये आपको गर्डर का लेंथ दे रखा है। अब जो आपको गर्डर का लेंथ दे रखा है वो कितना दे रखा है, आपको ट्वेल्व मीटर दे रखा है। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है, twelve metre centre to centre of expansion joint लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, twelve metre centre to centre of expansion joint. यहाँ पे आपको एक्सपेंशन जॉइंट दे रखा है, वो कितना है आपका फोर्टी मिलीमीटर का है, और यहाँ पे भी आपको फोर्टी मिलीमीटर का एक्सपेंशन जॉइंट दे रखा है। और ये आपको बारह मीटर सेंटर टू सेंटर दे रखा है, तो आप ट्वेंटी एम एम इस साइड से माइनस कर देंगे और ट्वेंटी एम एम इस साइड से माइनस कर देंगे तो आपका जो गर्डर है उसका एक्चुअल लेंथ निकल के आएगा। बारह मीटर में से आप फोर्टी एम एम माइनस कर दीजिए तो करीबन करीबन आपका ये eleven point nine six metre आएगा, जो कि गर्डर का एक्चुअल लेंथ होगा। तो आप एलिवेशन से इतना एनालिसिस कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे। अब ये आपने एक गर्डर का एक एनालिसिस कर लिया है। नेक्स्ट आप देखेंगे कि इस ब्रिज में कितने गर्डर आने वाले हैं। जो आपका एक स्पान है उस एक स्पान में कितने गर्डर आएंगे। टोटली आप इसमें देखेंगे तो आपको ये सेवन स्पान दे रखे हैं। जो आपका ब्रिज है वो सेवन स्पान का है। ये देखेंगे आपको ये पहला स्पान दे रखा है, ये आपको दूसरा स्पान दे रखा है, और ये आपका थर्ड स्पान है, और ये आपको फोर्थ स्पान दे रखा है, और ये आपको फिफ्थ स्पान है, और ये आपका सिक्स स्पान है, और ये आपको आखिरी ये आपको दे रखा है सेवन स्पान। तो इस ब्रिज में क्या है, आपको सेवन स्पान दे रखे हैं, लेकिन एक स्पान में कितने गर्डर आएंगे उसको देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आप अबिटमेंट का क्रॉस सेक्शन देखिए या फिर आप पियर का क्रॉस सेक्शन देखिए, पियर कैप का, तो आपको पता चलेगा कि एक स्पान में आपको कितने गर्डर आएंगे। ये देखेंगे यहाँ पे ये दे रखा है, इसको थोड़ा मिनिमाइज करते हैं, काफी बड़ा हो रहा है। हम्म अब ये क्या दे रखा है, अबिटमेंट का क्रॉस सेक्शन दे रखा है। ये देखेंगे लिखा हुआ है क्रॉस सेक्शन अबिटमेंट, ये आपको अबिटमेंट का क्रॉस सेक्शन दे रखा है। अगर आप पियर कैप का भी क्रॉस सेक्शन देखेंगे ना तो भी आपको ये चीज समझ आ जाएगी। ये देखेंगे ये पियर कैप का आपको क्रॉस सेक्शन दे रखा है, वो भी देखेंगे तो भी आपको चीज समझ आ जाएगी, कोई इशू नहीं है।
ये देखेंगे, ये आपको पूरा अबिटमेंट का क्या दे रखा है, क्रॉस सेक्शन दे रखा है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, जो हमारा फर्स्ट सेशन आया था उसमें मैंने आपको बताया था कि जो आप ये वाला पार्ट देख रहे हैं, जो आप ये वाला पार्ट देख रहे हैं, ये क्या पहले से बना हुआ है। ये जो आप पार्ट देख रहे हैं ये आपका ऑलरेडी पहले से बना हुआ है। आठ पॉइंट पाँच मीटर का क्या है, एग्जिस्टिंग ब्रिज है जो पहले से ऑलरेडी बना हुआ है। जो अभी नया ब्रिज बनने वाला है वो ये है, जो अभी नया ब्रिज बनेगा कर्नाटक गवर्नमेंट में वो आपका ये वाला ब्रिज है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि कितने गर्डर आने, इस पर हमें नहीं जाना, ये ऑलरेडी बन चुका है तो हम इसकी बात नहीं करेंगे, लेकिन अभी हम इसकी बात करने वाले हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपको कितने गर्डर आ रहे हैं। ये देखेंगे आपको ये पहला गर्डर दे रखा है, ये आपका फर्स्ट गर्डर है, और ये आपको सेकेंड गर्डर दे रखा है, और ये आपको थर्ड गर्डर दे रखा है। मींस आपके एक स्पान में तीन गर्डर आएंगे। अब यहाँ पे आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं जो आपका गर्डर है वो किसके ऊपर प्लेस किया जाएगा। जो आपका गर्डर है ना वो किसके ऊपर प्लेस होगा, आपका जो बियरिंग्स होती हैं उस बियरिंग्स के ऊपर आपका जो गर्डर है वो प्लेस होगा। आपको ये बियरिंग्स दे रखी है, आप यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखेंगे आपको ये बियरिंग्स दे रखी है, ये आपको बियरिंग्स दे रखी है जिसके ऊपर आपका जो गर्डर है वो प्लेस होगा। बियरिंग्स क्या होती है इसके लिए मैं आपको एक सेपरेट सेशन लेके आऊंगा जिसमें बहुत डिटेल में डिस्कस करूंगा कि बियरिंग्स क्या होती हैं। और इस बियरिंग के नीचे आपको क्या दे रखा है, पेडेस्टल दे रखा है। ये आपको क्या दे रखा है, पेडेस्टल दे रखा है, ये देखेंगे। और इस पेडेस्टल के नीचे आपका क्या आएगा, अगर अबिटमेंट है तो अबिटमेंट आएगा, अदरवाइज आपका पियर कैप आएगा। ये आपका इस तरह से। तो आप ये देखेंगे नीचे क्या होगा, जो आप ये नीचे देख रहे हैं या तो ये आपका अबिटमेंट होगा, अबिटमेंट का कैप होगा, या फिर आपका क्या होगा, ये पियर कैप होगा। उस पियर कैप के ऊपर आपके पेडेस्टल आएंगे, पेडेस्टल के ऊपर आपकी बेयरिंग्स आएंगी और बेयरिंग के जस्ट ऊपर आपके जो गर्डर्स हैं उसको प्लेस किया जाएगा, वो चीज़ है। तो ये मैंने आपको बताया। ये आप जो देख रहे हैं वो क्या है, आपके मेन गर्डर हैं। आपको ब्रिज में दो तरह के गर्डर मिलेंगे। अगर हम फंक्शन के बिहाफ पे बात करें तो बेसिकली आपको ब्रिज में दो तरह के गर्डर मिलेंगे। एक आपका मेन आपका एक मेन गर्डर होता है जो लेंथ के अलोंग होता है, और एक आपका क्या होता है, क्रॉस गर्डर होता है जो ब्रेथ के अलोंग होता है। दोनों मैं अभी आपको बताऊंगा तो आपको पता चलेगा उसका क्या फंक्शन होता है। तो इतना आपको समझ में आया। नेक्स्ट आप देखेंगे, तो यहाँ से आपको पता चला कि आपके कितने गर्डर हैं। नेक्स्ट हम क्या देखने जा रहे हैं, जो आपका एक स्पान है उसका प्लान देखेंगे तो आपको गर्डर बिल्कुल डिटेल में पता चलेगा। ये देखेंगे, ये आपको क्या दे रखा है, एक स्पान का प्लान दे रखा है। ये देखेंगे नीचे लिखा हुआ भी है, ये नीचे आपको क्या लिखा हुआ है, प्लान लिखा हुआ है। इस ब्रिज में कितने हैं आपके, सेवन स्पान है। तो यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, एक स्पान का आपको प्रॉपर प्लान दे रखा है। तो आप जब प्लान को देखेंगे ना तो आपको समझ आएगा कि इसमें कितने आपके मेन गर्डर हैं और कितने आपके क्रॉस गर्डर हैं, उसका क्या अरेंजमेंट है, वो सारी चीजें आप देख पाएंगे। तो ये देखेंगे आपको ये क्या दे रखा है, पूरा आपको एक प्लान दे रखा है। तो इस प्लान में आप देखेंगे आपको ये थ्री गर्डर दे रखे हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ किस तरह से दे रखा है। ये देखेंगे आपको ये पहला गर्डर दे रखा है, ये आपको पहला गर्डर आएगा जो इस तरह से होगा, ये कुछ आपको इस तरह से दिखाई देगा। ये आपको क्या दे रखा है, फर्स्ट गर्डर दे रखा है। अब जब आप फर्स्ट गर्डर देखेंगे तो आपको क्या पता चलेगा, स्टार्टिंग में जो इसका जो ब्रेथ है वो कितना दे रखा है, सिक्स ट्वेंटी फाइव एम दे रखा है। जो आपका जो गर्डर होता है ना उसके जो दोनों एंड होते हैं वहां पे आपको जो ब्रेथ है वो कम दे रखा है, सॉरी ज्यादा दे रखा है। कितना दे रखा है, सिक्स ट्वेंटी फाइव दे रखा है। इस साइड भी देखेंगे और आप इस साइड भी कितना होगा आपका सिक्स ट्वेंटी फाइव होगा, नहीं दे रखा है लेकिन कॉमन सेंस से होगा। और बीच में जो आपका गर्डर आ रहा है ना वो क्या है, थ्री ट्वेंटी फाइव होगा। बीच में जो गर्डर का ब्रेथ है वो कम हो जाएगा, थ्री ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, टेपर्ड सेक्शन है। ये देखेंगे ये आपका क्या है, पूरा इतना रेक्टेंगल है। इसके बाद ये आपका टेपर्ड होगा और इसके बाद फिर आपका ये रेक्टेंगल सेक्शन आएगा यहाँ तक, और ये फिर आपका यहाँ पे टेपर्ड होगा और ये इस तरह से ये रेक्टेंगल आएगा। तो ये आपको एक गर्डर दे रखा है। आपका दूसरा गर्डर भी इसी तरह से आएगा। अब मैं वो नहीं बना रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ दिखा देता हूँ। ये देखेंगे आपका ये दूसरा गर्डर आएगा, सेम टू सेम इसी तरह से आपका ये दूसरा गर्डर आएगा और ये आपका तीसरा गर्डर आएगा इस तरह से।
जैसा आपका ये पहला गर्डर है, सेम टू सेम आपके ये वाला भी गर्डर होगा और ये आपका तीसरा भी गर्डर होगा। तो इस तरह से आपको ये गर्डर का अरेंजमेंट आपको दे रखा है। ये क्या है, ये आपके जो मेन गर्डर है वो है, ये तीनों आपके क्या है, मेन गर्डर हैं जो लेंथ के अलोंग आपको प्लेस किए जाएंगे। इसमें आपके क्रॉस गर्डर भी आ रहे हैं, तो ये आप देखेंगे यहाँ पे क्रॉस गर्डर आ रहे हैं। ये देखेंगे आपको ये क्रॉस गर्डर दे रखा है। ये आपका पहला क्रॉस क्रॉस गर्डर है जिसको हम क्या बोलते हैं, एंड क्रॉस गर्डर बोलते हैं। ये ये आपका क्या है, एंड क्रॉस गर्डर है जो आपका स्पान के स्टार्टिंग में आएगा और यहाँ पे भी आएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, एंड क्रॉस गर्डर बोलते हैं। और बीच में क्या आएगा, इंटरमीडिएट क्रॉस गर्डर आएगा। ये जो आप बीच में देख रहे हैं वो क्या है, आपका इंटरमीडिएट क्रॉस गर्डर है, इस तरह से। तो इसमें आपको बेसिकली आप मोस्टली आप किसी भी ब्रिज का स्पान देखेंगे ना तो इसमें आपको तीन क्रॉस गर्डर होते हैं, दो एंड पे होते हैं और एक आपका बीच में होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट क्रॉस गर्डर बोलते हैं। अब बात ये आती है कि हम लोग क्रॉस गर्डर क्यों प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि क्रॉस गर्डर इसलिए प्रोवाइड किया जाता है, आप देखेंगे ना जो आपका जो मेन गर्डर है वो इस तरह से प्लेस होता है। जो आपका मेन गर्डर है वो आपका पेडेस्टल के ऊपर इस तरह से प्लेस होता है। अगर आपका मेन गर्डर हम इस तरह से प्लेस करेंगे ना तो उसमें क्या होगा, अगर ऊपर से लोड आएगा, जब ऊपर से लोड आएगा तो वो क्या होगा, उसमें लेटरल मूवमेंट आएंगे, तो लेटरल मूवमेंट आएंगे तो इस तरह से वो सेक कर सकता है। जो आपका मेन गर्डर है वो इस तरह से आपका सेक ना करे, इस तरह से उसमें लेटरल मूवमेंट ना आए, तो इसकी स्टेबिलिटी के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसमें क्रॉस गर्डर प्रोवाइड कर देते हैं। तो ये जो आपका मेन गर्डर है वो इस तरह से फिक्स रहेगा, उसमें लेटरल मूवमेंट नहीं आएंगे। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि हम लोग क्रॉस गर्डर किस तरह से प्रोवाइड करते हैं। ये आपके क्रॉस गर्डर है, शायद आपको नहीं दिख रहा हो तो ये देखेंगे, ये ये आपके क्रॉस गर्डर है। आपके जो मेन गर्डर है उसका लेटरल मूवमेंट ना हो, उसकी स्टेबिलिटी के लिए हम लोग प्रोवाइड करते हैं। तो इस तरह से चीजें आपको दे रखी है। और यहाँ पे ये भी दे रखा है कि जो आपके गर्डर हैं उसका सेंटर टू सेंटर लेंथ कितना होगा वो भी आप देख सकते हैं, जो कि गर्डर की प्लेसिंग के समय बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये देखेंगे दोनों गर्डर हैं, ये आपका फर्स्ट गर्डर दे रखा है और ये आपको सेकंड गर्डर दे रखा है, तो दोनों का सेंटर टू सेंटर लेंथ कितना होगा वो आपको यहाँ पे ये दे रखा है। कितना है आपका, two point six five metre दे रखा है। और जो आपका सेकंड से थर्ड गर्डर है उसके बीच में भी सेम लेंथ है, वो भी आपको two point six five metre दे रखा है। और जो आपका गर्डर है उससे जो आपका जो ब्रिज है वो कितना एक्सटेंड करेगा वो भी आपको यहाँ पे दे रखा है।
ये आप देखेंगे कि आपका जो गर्डर है उसके सेंटर से आपका ब्रिज कितना एक्सटेंड करेगा, ये आपको दे रखा है वन पॉइंट थ्री मीटर आपका इस साइड है और वन पॉइंट थ्री मीटर आपको दूसरी साइड भी दे रखा है इस तरह से, वो चीज़ है। और ये जो पूरा स्पान है वो कितने का है, ये जो आपका ब्रिज है तो ब्रिज की जो आप ब्रीथ देख रहे हैं, ब्रीथ आपको ये पूरा दे रखा है एट मीटर का है। जो आपकी डेक स्लैब आएगी ना उसकी जो ब्रेथ है वो कितनी है, एट मीटर है। वैसे तो मैं डेक स्लैब का एक अलग से वीडियो लेके आऊंगा जिसमें पूरा डिटेल में डिस्कस करूंगा कि Drawing Reading कैसे होती है, लेकिन अभी आप एक ओवरव्यू देख लीजिए। ये पूरा आपका ब्रेथ हो जाएगा जो कि आपका एट मीटर है। और ये ऊपर आप लेंथ देख पा रहे हैं, जो आपका जो आपके एंड क्रॉस गर्डर है, एंड क्रॉस गर्डर के सेंटर टू सेंटर आपको ये लेंथ दे रखा है ऊपर, ये आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो फर्स्ट स्टार्टिंग आपका जो एंड क्रॉस गर्डर है और जो आपका दूसरा एंड क्रॉस गर्डर है उनके बीच का आपको ये लेंथ दे रखा है ग्यारह पॉइंट चार मीटर। अगर आपको आउटर में जाना है तो आपको ये ऐड करना पड़ेगा। ये एंड क्रॉस गर्डर के सेंटर टू सेंटर आपको लेंथ दे रखा है ग्यारह पॉइंट चार मीटर। अगर आपको आउटर में जाना है तो आपको ये दे रखा है, ये देखेंगे ये आपको टू एटी दे रखा है, आप इसको ऐड करेंगे तो आप आउटर में चले जाएंगे। जो आपको टू एटी जो आपको टू एटी दे रखा है वो क्या दे रखा है, आपका जो एंड क्रॉस गर्डर है उसके सेंटर से लेके जो गर्डर के आउटर का लेंथ होगा वो कितना होगा, टू एटी एम एम होगा, आपको दोनों साइड दे रखा है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आपका एक्सपेंशन जॉइंट माइनस करने के बाद जो गर्डर का लेंथ आएगा वो कितना आएगा, ग्यारह पॉइंट नाइन सिक्स मीटर आएगा। तो ये आपको ग्यारह पॉइंट चार मीटर दे रखा है, आप इसमें टू एटी और टू एटी दोनों साइड ऐड करेंगे तो आपका ये ग्यारह पॉइंट नाइन सिक्स मीटर का स्पान हो जाएगा, वो चीज़ है। तो यहाँ पे आपको पूरा डिटेल दे रखा है और आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा। ये देखेंगे जो आपका गर्डर है उस गर्डर में जो आप ये रेक्टेंगल पार्ट देख रहे हैं उसका कितना लेंथ होगा वो भी आपको दे रखा है। ये देखेंगे नाइन हंड्रेड मिलीमीटर दे रखा है। स्टार्टिंग में जो आपका गर्डर है उसका जो रेक्टेंगल पार्ट है वो कितना होगा, नाइन हंड्रेड मिलीमीटर होगा, दोनों साइड दे रखा है। इस साइड भी आप देखेंगे और ये आप दूसरी साइड भी देखेंगे तो सेम ही चीज़ होगी वो, ये इतना, ये भी आपका कितना होगा नाइन हंड्रेड मिलीमीटर होगा। कितना पार्ट टेपर्ड होगा वो भी आपको दे रखा है, ये देखेंगे वन पॉइंट फाइव मीटर आपका रेक्टेंगल के बाद टेपर्ड होगा, वो भी आपको दे रखा है, दोनों साइड से होगा सेम टू सेम, इस side one point five metre और आपका इस साइड भी आपका सेम होगा वन पॉइंट फाइव मीटर। बाकी बीच वाला जो पार्ट है वो आपका सेम रेक्टेंगल रहेगा जिसका ब्रेथ कितना रहेगा, three point sorry three twenty five millimetre रहेगा। तो इस तरह से मैंने आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं। और इसके ऊपर आपका जो डेक स्लैब है वो कास्ट हो जाएगा। इसके ऊपर डेक स्लैब किस तरह से आएगा वो भी आप देख सकते हैं।
इसके ऊपर इस तरह से आपका Deck slab cast हो जाएगा। ये ये देखेंगे ये पूरा Deck slab इस तरह से कास्ट हो जाएगा। तो ये मैंने आपको पूरा एक स्पान का ओवरव्यू दे दिया है कि किस तरह से चीज़ें होती हैं। यहाँ पे आपने क्या देखा है कि आपका मेन गर्डर क्या होता है, क्रॉस गर्डर क्या होते हैं, इंटरमीडिएट क्रॉस गर्डर क्या होते हैं, उनका लेंथ कैसे आएगा, उनका ब्रेथ कैसे आएगा। लेकिन अभी तक आपने क्या नहीं देखा है, डेप्थ नहीं देखा है कि जो गर्डर है उसका डेप्थ कितना होगा। तो डेप्थ देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्रॉस सेक्शन कट करना पड़ेगा, तब आपको डेप्थ दिखाई देगी। तो ये देखेंगे आपको ये क्रॉस सेक्शन दे रखा है, आप ये क्रॉस सेक्शन कट करेंगे, हम यहाँ से क्रॉस सेक्शन कट कर रहे हैं। ये देखेंगे ये आपको सेक्शन ए बी दे रखा है, फिर आपका ये सेक्शन यहाँ से कट हो रहा है बाकी। ये देखेंगे ब्रिज में इसी तरह से सेक्शन कट होते हैं। आपका ये सेक्शन ए और बी है और इसके बाद ये सेक्शन आपको बी और सी दे रखा है। इसको आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो आपका जो गर्डर है उसकी जो डेप्थ है वो कितनी होगी। तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। इसके लिए ड्राइंग को रोटेट करना पड़ेगा, तो मैं ड्राइंग को रोटेट करता हूँ, तो I hope कि आपको चीज़ें समझ में आएंगी। ये देखेंगे आप ड्राइंग को तो रोटेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप ये देखेंगे यहाँ पे, I hope कि आपको चीज़ें समझ में आएंगी, क्योंकि ब्रिज का ड्राइंग है काफ़ी डेंस रहता है, काफ़ी चीज़ें रहती हैं, तो आपका जो इंजीनियर होता है उसको किसी तरह से कस्टमाइज कर देता है। यहाँ पे आप देखेंगे ये आपको दे रखा है, ये आपको सेक्शन ए बी सी दे रखा है। ये देखेंगे ये आपको क्या दे रखा है, सेक्शन ए बी सी दे रखा है। सेक्शन ए बी सी में आप चीज़ें देख सकते हैं किस तरह से दे रखी है आपको। ये ये आपको फर्स्ट गर्डर दे रखा है, ये आपको सेकंड गर्डर दे रखा है और ये आपको थर्ड गर्डर दे रखा है। इसका जो डेप्थ है वो भी आपको पता चलेगा। ये डेप्थ देखेंगे आपको नाइन थर्टी दे रखा है, ये देखेंगे ये डेप्थ आपको कितना दे रखा है, नाइन थर्टी दे रखा है। जो आपका गर्डर है उसका डेप्थ कितना होगा, नाइन थर्टी होगा। ये जो नाइन थर्टी आप देख रहे हैं ना, वो किसका डेप्थ है, मेन गर्डर का डेप्थ है। अगर हम बात करें कि जो आपका क्रॉस गर्डर है उस क्रॉस गर्डर का डेप्थ कितना होगा, तो वो भी आप देख सकते हैं। ये आपको क्रॉस गर्डर यहाँ पे दे रखा है। इस तरह से आपका ये क्रॉस गर्डर आएगा।
ये तो जो क्रॉस गर्डर आ रहा है उसका जो डेप्थ है वो कितना है, वो आपको दे रखा है फाइव थर्टी। ये देखेंगे फाइव थर्टी आपको क्रॉस गर्डर का डेप्थ दे रखा है, वो चीज़ है। तो इस तरह से मैंने आपको ये पूरा एक एनालिसिस करके दे दिया है कि किस तरह से चीज़ें होती हैं आपकी गर्डर के केस में। I hope कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो आज के सेशन हम लोगों ने क्या डिस्कस किया कि जो आपके गर्डर होते हैं उसकी ड्राइंग को हम लोग किस तरह से एनालिसिस करते हैं, उसका लेंथ कैसे देखते हैं, उसकी ब्रेथ कैसे देखते हैं, क्रॉस गर्डर को कैसे देखते हैं और उसकी डेप्थ को कैसे देखते हैं, ये सारा मैंने आपके साथ एनालिसिस कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फेलो सिविल इंजीनियर्स के साथ इसको शेयर करिए, तो आपको इसी तरह से क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा एज पर नीड और as per demand of construction industry. Okay, thank you so much for supporting us and stay tuned for next video.